नमस्कार। हमारे सामने एक सत्रह वर्षीय कन्या की कुंडली 26 अक्टूबर 2003 मध्यरात्रि पश्चात एक बजकर सोलह मिनट पर इनका जन्म हुआ है। इनकी कुंडली kark Lagan की कुंडली है और चंद्रमा तुला राशि के अंदर विराजमान है, यानी लगन के स्वामी चंद्रमा है, राशि के स्वामी शुक्र हैं। यानी लगन और राशि के ऊपर जब चंद्रमा और शुक्र जैसे ग्रहों का प्रभाव हो तो व्यक्ति को जीवन में शौक पसंद बनाता है। अच्छा खाना, अच्छा पहनना, अच्छा घूमना, क्या चीज़ अच्छी चाहिए, पहनना ओढ़ना कैसा होना चाहिए, उन सब पर व्यक्ति का रुझाव अवश्य रहेगा, क्योंकि चंद्रमा को कला का मालिक कहा जाता है और शुक्र को आज के समय में फैशन का या भौतिक सुख का कारक कहा गया कि मुझे अच्छी कपड़े चाहिए, अच्छा मोबाइल चाहिए या सुख साधन व्यक्ति को जीवन में चाहिए, वो चीज़ें की तरफ आकर्षण करने वाला इनका लग्न और इनके राशि का मालिक दोनों है। लगन पर देखें तो किसी ग्रह का प्रभाव नहीं है, ये kark Lagan है। kark Lagan चंद्रमा से संबंधित गुण लेता है, स्वभाव के अंदर गहराई और गोपनीयता दोनों देता है। ऐसे लोग अपनी बात को पूर्ण रूप से किसी के सामने रखते नहीं हैं, बहुत सारी बातें ही अपने जीवन में छुपा जाते हैं। वहीं आपके लगन का मालिक चंद्रमा तुला राशि के अंदर चौथे घर में है, यानी व्यक्ति को सुख मिलेगा। शुक्र उसके साथ में धन योग बना रहा है, जीवन में अच्छे सुख साधन मिलेंगे, चाहे आप कहीं भी किसी भी परिस्थिति में रहें, कहीं भी जाएं वहां आपको अच्छे सुख साधन मिलेंगे, अच्छा वाहन सुख मिलेगा, पहनने ओढ़ने खाने की अच्छी व्यवस्थाएं मिलेंगी और साथ ही साथ अच्छा वैभव सुख मिलता है जब शुक्र स्वराशि का होकर चौथे घर में हो। साथ ही साथ ये अच्छे भवन के सुख के लिए भी जाने जाते हैं, क्योंकि शुक्र एक भौतिक सुख देने वाला ग्रह है और ये चीज़ें वो ग्रह आपको जीवन में अवश्य देगा। चलिए मैं बात करता हूँ चौथे घर के में बैठे हुए चंद्रमा के बारे में बात हुई, शुक्र चंद्रमा के योग के बारे में बात हुई। बात करते हैं सूर्य के बारे में कि सूर्य धन भाव का मालिक होकर चौथे घर में है। अब ये प्लेनेट यहाँ नीच का है। जब धन भाव कुटुंब भाव का मालिक फोर्थ हाउस में हो तो व्यक्ति को कुटुंब से सहयोग मिलता है, लेकिन व्यक्ति अपने स्वभाव के कारण घर परिवार वालों से झगड़ लेता है, या ये कह सकते हैं अपने स्वभाव के कारण, अपनी खराब ग-, बोलचाल के कारण परिवार के लोगों को दुख पहुंचा सकता है या उनके साथ आर्गुमेंट्स कर सकता है।
उसके साथ बुध भी है जो कि चतुर्थ बारहवें और तीसरे घर का मालिक होकर यहाँ है। बुध अपनी दशा अंतर्दशा में स्थान परिवर्तन करा सकता है, व्यक्ति को घर से दूर भेज सकता है या व्यक्ति का दिमाग घर के बाहर लगा सकता है, यानी व्यक्ति घर में कम टिकता है, घर के बाहर ज़्यादा टिकता है, उसका मन बाहर की चीज़ों में ज़्यादा लग रहा है। उस योग के कारण भी इस कॉम्बिनेशंस को हम कह देते हैं। चंद्रमा यहाँ कुछ वीक है क्योंकि चंद्रमा अमावस्या का चंद्रमा है। अमावस्या का चंद्रमा अच्छी मानसिकता को नहीं दर्शाता, यह आपकी छोटी सोच को दर्शाता है, आपको क्रोध दिला सकता है, आप फटाफट से एग्रेशन में आ सकते हैं, आप अपनी बात को आगे रखेंगे कि नहीं जो मैं कह रही हूँ वही ठीक है, उसके अलावा वो गलत है, तो वो कॉम्बिनेशंस के लिहाज से भी ये अच्छा नहीं। और राहु केतु का प्रभाव भी यहाँ पर है। जब शुक्र ग्रह राहु केतु के नज़दीक होता है तो उसको कहते हैं शुक्र के ऊपर ग्रहण लग रहा है। अब शुक्र जैसे ग्रह के ऊपर अगर ग्रहण लगे तो ये आपको अच्छी बातें नहीं सिखाएगा, फिर ये आपको खराब बातें सिखाएगा, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा क्लोज है। आप देखिएगा शुक्र और केतु यहाँ 26 डिग्री के ही हैं, यानी ये आपको गलत संगत में ले आ सकता है, गलत चीज़ों की तरफ रुझान दे सकता है। व्यक्ति को कैरेक्टरली स्ट्रांग होना चाहिए, नहीं तो ये आपको ऐसी संगत से भी मिलवा सकता है जिनको हम खराब संगत कहते हैं। वो खराब संगत आपकी ऐसी भी हो सकती है कि आप दूसरे व्यक्ति विशेष की तरफ इस प्रकार से आकर्षित हों कि भाई इसके पास तो अच्छा पर्सनैलिटी है, अच्छा पैसा है, अच्छा मोबाइल है, अच्छी गाड़ी है, इसका मतलब ये व्यक्ति अच्छा है, चाहे वो उनका दोस्त हो, चाहे वो मेल हो, चाहे वो फीमेल हो। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं। सारे प्लेनेट फोर्थ हाउस में बैठे हैं, चौथा घर मन का कहलाता है कि मेरे मन के ऊपर जैसे ग्रहों का प्रभाव मैं भी वैसा ही हो जाऊंगा। तो मन के ऊपर जब इस प्रकार के ग्रहों का प्रभाव हो तो व्यक्ति की मानसिकता इस प्रकार की हो जाती है। अब आप अष्टम भाव में मंगल है, मंगल मांगलिक दोष बनाता है। साथ ही साथ देखिएगा कि मंगल योग कारक है। योग कारक का मतलब है पंचम का मालिक जब अष्टम में बैठे तो आपकी बुद्धि कुबुद्धि में बदल सकती है, या इसको ये कह सकते हैं आपकी बुद्धि भ्रष्ट हो सकती है। आप अपनी स्वयं की गलतियों के कारण अपनी शिक्षा में अवरोध उत्पन्न कर सकते हैं। वैसे भी योग इस कुंडली में देखे जाते हैं। साथ ही साथ कुंडली में आप देखिएगा जब दशम का मालिक हो अष्टम भाव में और व्यक्ति जीवन में कार्य करने के लिए चले तो उसे अपने कार्य में स्ट्रगल करना पड़ता है। नौकरी होती है तो जॉब के अंदर चेंजेस चलते रहते हैं।
अब बात करते हैं शनि की, कि सप्तम अष्टम का मालिक द्वादश भाव में और आप मांगलिक भी हैं। सप्तमेश जब अपने से छठे और लगन से बारहवें में हो, ये विवाह विलंब का योग है। विवाह में देरी कराने वाला कॉम्बिनेशन ये कहलाता है। साथ ही साथ मैरिड लाइफ वाइज चिंता का विषय भी दर्शाता है कि पति के साथ संबंध शुरुआती तौर पर अच्छे नहीं रहेंगे। चलिए बृहस्पति के बारे में बात करें। शास्त्र कहता है कि बृहस्पति वो प्लेनेट है जो आपको जीवन में धन के सुख देता है, लेकिन विवेक देता है। विवेक का मतलब है समझदारी। जो हम स्कूल में पढ़ते हैं दो दूनी चार, ये बुध से आता है। ये हो गई आपकी स्कूल की शिक्षा। दूसरी होती है बृहस्पति द्वारा शिक्षा, जो कि घर से, परिवार से, समाज से मिलती है कि सामाजिकता कैसी है, विवेक कैसा है, समझदारी कितनी है। अब ऐसे ग्रहों के ऊपर शनि की तीसरी दृष्टि और मंगल की सप्तम दृष्टि पड़ जाए तो इसको कहते हैं कि व्यक्ति को कोई भी व्यक्ति विशेष बहला फुसला सकता है, वो उसके विवेक को शून्य कर सकता है। उसके विवेक के ऊपर आज कल के चलते हुए सुख साधन हावी हो सकते हैं। यानी फिर व्यक्ति अपनी बुद्धि से काम नहीं करेगा, फिर वो व्यक्ति दूसरे की बुद्धि से काम करेगा। बृहस्पति यहाँ मित्र की राशि में योगकारक मंगल से दृष्ट है। अगर व्यक्ति अपनी बुद्धि को सही रास्ते पर डाल दे, परिवार के लोगों की बात मानकर चले, तो आप समझ लीजिए ये व्यक्ति ब्रिलियंट भी है, ये अच्छी बौद्धिक क्षमता रखने वाला भी है, ये चाहे तो जीवन में अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सकता है, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। लेकिन उनको इस प्रकार के भटकाव से भी बचना होगा। आपको वर्तमान में बृहस्पति की ही महादशा चल रही है और ये वो बृहस्पति है जो यहाँ शनि मंगल से प्रभावित है। नवांश कुंडली में बृहस्पति सप्तम भाव में लग्नेश होकर लगन को देख रहा है, लेकिन वहां उसके ऊपर देखें तो शनि की दृष्टि है। इसको मैं कोई ज्यादा प्रॉब्लमेटिक दृष्टि नहीं मानता। अंतरदशा आप देखिएगा कि इससे पहले अंतरदशा थी 8 फरवरी 19 से 16 मई 21 तक तो थी बृहस्पति में बुध। बुध इस हॉरोस्कोप में एक टेंशन देने वाला ग्रह है। क्यों? द्वादशेश और तृतीयेश है। मैंने कहा था बुध के बारे में, ये व्यक्ति के रुझान को घर से बाहर जोड़ता है। व्यक्ति का घर में दिमाग नहीं लग पाता, व्यक्ति का घर में मन नहीं लगता, व्यक्ति बाहर की एक्टिविटियों के प्रति बहुत आकर्षित हो जाता है। नवांश में बुध सप्तमेश चतुर्थेश है और यहाँ सूर्य के साथ षष्ठेश बनकर है, यानी यहाँ भी वे वही कॉम्बिनेशन है कि भाई, क्योंकि उस पर शनि की दृष्टि भी है दसवीं। इसका मतलब बुध की दशा में व्यक्ति अपने जीवन में अपने गलत निर्णयों से नुकसान पहुंचा सकता है, कोई गलत निर्णय ले सकता है जिससे उसको जीवन में हानि का सामना करना पड़ रहा है। तो वो योग भी यहाँ साफ तौर पे दिखाई देते हैं, जो कि अभी 16 मई को ही दशा खत्म हुई है।
उसके बाद अंतरदशा आ गई केतु की। केतु यहाँ भी देखिए शुक्र के बहुत निकट और यहाँ भी शुक्र के बहुत निकट, यानी केतु भी लगातार आने वाले समय में व्यक्ति को लग्जरीज के तरफ खींचेगा। व्यक्ति का मन वहीं करेगा जहाँ उसका मन लगता है। ऐसे में व्यक्ति को समझाया बुझाया भी जाता है, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं वो अपने मन की ज्यादा करते हैं। आपने इनसे रिलेटेड सवाल मुझसे पूछे, वो मैं थोड़ा उनका जवाब देना चाहूंगा। बेटी की जॉब लगेगी या नहीं, और लगेगी तो कैसी लगेगी? अभी सत्रह वर्ष की उम्र है महज। आगे जितनी भी दशाएं आ रही हैं 2022 तक तो कोई सोर्स ऑफ इनकम दिखता ही नहीं। उसके बाद फिर आगे पढ़ाई की स्थितियां दिखती हैं। अगर इन्होंने अपने स्वयं की गलतियों से अपने करियर को नहीं बिगाड़ा तो आगे पढ़ाई के योग दिखाई दे रहे हैं। लेकिन क्योंकि शुक्र की स्थितियां है आगे, अभी देखिएगा बृहस्पति में केतु अप्रैल 22 तक है, फिर बृहस्पति में शुक्र शुरू हो जाएगा। शुक्र चतुर्थेश है वही केतु के साथ, यानी मन के भीतर कुछ ना कुछ लगातार चलता रहेगा। तो नौकरी की स्थितियां तो अभी आसपास कोई दिखाई देती नहीं है, लेकिन हाँ जब भी लगेगी नौकरी, नौकरी तो ठीक लगेगी, लेकिन वही क्योंकि मैंने कहा कर्म भाव का मालिक अष्टम में है, तो ये combinations ups and down in career देता है। कैरियर में नौकरी लगेगी, छुट जाएगी, संतुष्टि नहीं हो पाएगी। ऐसे व्यक्ति जीवन में कई बार नौकरी बदल लेते हैं। चलिए, बेटी जिससे पसंद करती है उससे शादी होगी या नहीं? आप देखिएगा कि फरवरी 19 से लेके मई 21 के बीच जो बृहस्पति में बुध आया, जिसके लिए मैंने कहा कि यह एक गलत दशा है, जरूर इस दशा के भीतर इनके जीवन में प्रेम संबंध उजागर हुए, जो कि अब भी चलते दिखाई दे रहे हैं और आने वाले समय में भी लंबे समय तक चलते दिखाई दे रहे हैं। क्या कुंडली के अंदर मैरिज, लव मैरिज के योग हैं, क्या पसंद के योग हैं, उसके बारे में देखते हैं। यहां पंचमेश अष्टम भाव में बैठा है, जो कि ये कहता है ऐसे लोगों को जीवन में लव रिलेशन तो होगा, लेकिन लव रिलेशन सक्सेसफुल नहीं होता। साथ ही साथ नवांश कुंडली में मैं देखूं कि बृहस्पति तो यहाँ है, लेकिन आने वाली जो दशाएं हैं वो लगातार इस बात को कहती हैं कि भाई हमें इस कुंडली को देख के नहीं लगता कि ये व्यक्ति की पसंद से शादी होगी। इसमें अरेंज मैरिज में ज़्यादा सुख दिखाई देता है, लव मैरिज में दुख दिखाई देता है। एक बात। दूसरा, जिस तरीके की दशाएं इनको आगे आ रही है, कभी-कभी व्यक्ति प्रेम संबंध के बीच संबंध में आकर भावुकता में बहकर या प्यार से रिलेशन में के अंदर बह जाता है और जीवन में गलत निर्णय ले जाता है। फिर बाद में उसको पछताना होता है कि यार मैंने तो ये गलत कर दिया, मुझे यहाँ शादी नहीं करनी चाहिए थी। तो वो स्थिति भी मुझे यहाँ दिखाई दे रही है, जिसका कम से कम 2024 तक ये स्थिति जलती दिखाई दे रही है कि ऐसा ना हो कि व्यक्ति कोई अंदरूनी रूप से गलत कदम उठा ले। आजकल लोग बाग कोर्ट मैरिज भी कर लेते हैं, तो वैसी स्थिति भी यहाँ दिखती है, उसका आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना होगा। बेटी को डिप्रेशन अवसाद की समस्या है, कब तक ठीक हो जाएगी? डिप्रेशन हो, अवसाद हो, मानसिक बीमारी हो, ये सब चंद्रमा से आती हैं। जब चंद्रमा अमावस्या का चंद्रमा हो, राहु केतु अक्ष पे हो, इतने सारे ग्रहों में फंसा हुआ हो और लगन का मालिक भी हो, तो डिप्रेशन देता है। इसमें कोई संदेह नहीं है, डिप्रेशन देता, उसके लिए मैं उपाय बताऊंगा, ठीक हो जाएंगी। बेटी को कोई संतान होगी या नहीं होगी? संतान भाव का मालिक मंगल है जो यहाँ पर बैठा है, और शनि और मंगल दोनों बृहस्पति को देखते हैं। यानी पहली स्थिति तो ये बताती है ऐसे लोगों को संतान प्राप्ति में देरी होती है। अभी डिनायल की कंडीशन नहीं हुई है कि संतान नहीं होगी, लेकिन हाँ ऐसे लोगों को संतान देरी से और कष्ट से मिलती है। इनकी सप्तांश कुंडली में भी kark Lagan है और पंचम भाव का मालिक बृहस्पति छठे घर में बैठा हुआ है, लेकिन लग्नेश चंद्रमा के साथ है, शनि से दृष्ट है। यहां भी वही सेम कॉम्बिनेशन है, संतान होगी लेकिन देरी से और परेशानी से होगी। होना अलग बात है, कष्ट होना एक अलग बात है। तो वो दोनों चीज दिखती है मुझे इस कुंडली के अंदर। विदेश जा पाएगी या नहीं? विदेश जाने के लिए विदेश की दशा चाहिए और वो विदेश की दशा आएगी 2030 के बाद। अभी बृहस्पति की दशा में मुझे विदेश से संबंधित कोई खासा योग नहीं दिखाई दे रहा है। बेटी के जीवन में सुख एवं खुशियां हैं। देखिए, इंसान की बहुत सारी चीजें उसके कर्मों पर आधारित हो जाती हैं। इनके जीवन में जो वर्तमान में समय चल रहा है वो एक जीवन में करियर को बनाने का समय है कि एक सत्रह वर्ष की लड़की वर्तमान में प्रेम संबंधों के प्रति आकर्षित है, पसंदीदा शादी करना चाहती है, यानी उसका वर्तमान में ज़्यादा ध्यान पढ़ाई की तरफ ना होके इन चीज़ों की तरफ है। आप ये देखिएगा, जहां ये अट्ठारह उन्नीस साल की हुई, अगर इन्होंने अपनी मनमर्जी चला के शादी कर ली तो फिर वो करियर ही क्या रहेगा जीवन में, फिर ये अपने करियर में बहुत पीछे चली जाएंगी। खुशियां हैं, हैप्पीनेस है, इसमें कोई डाउट नहीं है। जहां रहेंगी वहां भी सुख साधन मिलेंगे, जहां जाएंगी वहां भी सुख साधन मिलेंगे, लेकिन खुद के बल पर जीवन में कुछ अगर अच्छा करना चाहते हैं तो उसके लिए अच्छे स्टेप भी तो उठाने पड़ेंगे, और वो अच्छे स्टेप ये उठा सकती हैं। मैंने कहा था कि इनकी अच्छी कैचिंग पावर है, लेकिन इनकी बुद्धि को संभालना पड़ेगा। इनकी बुद्धि अभी उन चीज़ों के प्रति आकर्षित है ही नहीं।
इनकी बुद्धि का अभी टारगेट जो है वो लाइफ में लव रिलेशनशिप्स, शादी, भौतिक सुख की तरफ है। अभी मैं इस कुंडली को देख के अभी तो क्या आगे भी दो चार चार तक मैं इतना परिपक्व तौर पे नहीं कह पाऊंगा कि हाँ इनका ध्यान जो है वो एजुकेशन में या प्रोफेशन में जाएगा। तो वो चीज़ मुझे थोड़ी इसमें नेगेटिव लगी है, उन चीज़ों को मैं सुधारने का मैं प्रयास करूंगा उपायों के साथ कि डिप्रेशन से मुक्त हों और इन सारे झंझटों से मुक्त हो जाएं, इनको सद्बुद्धि आ जाए। भगवान शिव का स्तोत्र पाठ होता है रुद्राष्टकम, उसके अंदर आठ श्लोक हैं। उस रुद्राष्टकम का पाठ इनको रोजाना करना है। संस्कृत में है लेकिन इजी है, पढ़ सकते हैं। नंबर दो, दुर्गा सप्तशती के नाम से किताब आती है, उसमें देवी का कवच है। उस देवी कवच के अंदर छप्पन श्लोक हैं, उनकी संस्कृत और हिंदी दोनों दी हुई है, तो सिर्फ हिंदी हिंदी पढ़नी है, यानी रोजाना छप्पन श्लोक पढ़ने हैं। पहला रुद्राष्टकम का पाठ, दूसरा छप्पन श्लोक देवी कवच के, ये रोजाना पाठ करने हैं। सोमवार के दिन मंदिर जाइए, भगवान शिव के पास जाइए मंदिर में, घर से अंदर एक लोटे के अंदर गंगा जल, कच्चा दूध, दही और थोड़ा सा शहद, और अगर शुद्ध गौमूत्र मिले तो वो भी डाल सकते हैं। इन सबको मिला ना मिला तो कोई बात नहीं, इन सबको मिला के इसके अंदर थोड़ा सा जल डाल लें, उसको भर लें अच्छी तरीके से। मंदिर में पहले जाएं, भगवान शिव को अभिषेक करें नॉर्मल पानी से, जल से। उसके बाद पंचामृत से जो आप बना के ले गए घर से, उससे अभिषेक करें। बाद में फिर जल से अभिषेक करें। भगवान शिव को अच्छी तरीके से धो के शुद्ध करके उनको आप कोशिश करें हाथ ना लगाएं शिवलिंग को, सिर्फ जल ही चढ़ाएं ऊपर से, सारा काम इनसे करवाना है तो जल ही चढ़वाएं, हाथ ना लगाएं शिवलिंग को। और वहां पे जोत जलाइए, मिष्ठान का भोग लगाइए, फूल माला अर्पित कीजिए, धूप बत्ती जलाइए, वहीं पर खड़े होकर रुद्राष्टकम का पाठ कीजिए। और जब तक आप उनको वो रुद्राभिषेक करें जल से और इन सबसे, तब तक ओम नमः शिवाय लगातार बोलते रहिएगा। ये तीन उपाय लगातार अगर ये होंगे तो इन्हें अपने जीवन में आप देखना धीरे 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 करके बहुत सारी चीज़ों में राहत मिलेगी, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में हो, ये अपने आप धीरे धीरे करके बेहतर होती चली जाएंगी। लेकिन उपाय हमेशा ऐसे काम करते हैं जैसे आयुर्वेदिक दवा, अगर रोग को काटना है तो लंबे समय तक कार्य करना पड़ेगा, लंबे समय तक पूजा पाठ करनी पड़ेगी। तो ये तो था एक पूजा पाठ का विषय। उम्र लगभग 18 वर्ष के आसपास होने वाली है। अब मैं कह सकता हूं कि इनको पुखराज रतन आप पहना सकते हैं, क्योंकि दशा बृहस्पति की भी लंबी है। तो पुखराज रतन पहनाइएगा जैसा आपका बजट हो। बजट कम है तो बैंकॉक का पुखराज पहनाइए, बजट अच्छा है आप खर्च कर सकते हैं बीस बाईस हज़ार रुपये अच्छे नग के ऊपर, तो आप श्रीलंका का पुखराज पहनाइए। दोनों स्टोन कोई सा भी चाहिए वो आपको मेरे पास अवेलेबल मिल जाएगा, मैं आपको आपके स्थान तक रिंग बनाकर भी पहुंचा दूंगा। तो ये था आपके सवालों के जवाब, कुंडली का एनालिसिस। बच्चे पर ध्यान दीजिएगा।
क्योंकि बहुत सारी चीज़ें आपके ध्यान देने पर भी निर्भर करेंगी। पूजा पाठ अपनी जगह है, लेकिन आपके कर्म अपनी जगह है। नमस्कार।